Hello everyone, I am Preety Toshniwal and welcome to my channel. एक बार फिर से मैं आपके साथ हूँ एक नए डिज़ाइन के साथ। यहाँ पर आप जो सीखते हैं, बनाते हैं, उसे आप अपने बिजनेस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और इससे इनकम जनरेट कर सकते हैं। कैसे, वो हम देखेंगे वीडियो के एंड में, उसकी चर्चा वीडियो के एंड में करेंगे। पहले देखते हैं हमारे आज का वीडियो, चलिए शुरू करते हैं।
आज के वीडियो में ये तोरण हम बनाना सीखेंगे। 40 इंचेस की हमारी ये तोरण है। इसके लिए सबसे पहले देखिए एक 4 इंचेस का और 3 इंचेस का रिंग है। इस रिंग को देखिए अगर आप डालेंगे तो इस तरह से आर पार हो जाएगी, लेकिन हमें इतना प्रेस करके इसे इसके बीच में नहीं चिपकाना है। 4 इंचेस की जो गोटा रिंग है उसके ऊपर की लेयर पर देखिए हम ग्लू लगाएंगे और इस रिंग को हम यहाँ पर इसके ऊपर ही रखेंगे, प्रेस करके अंदर नहीं डालेंगे और इसके ऊपर हमें इसे चिपकाना है। तो इस तरह से जो है ये गोटा लेस के साथ चिपक जाएगी। 9 रिंग्स हमें बनानी है। उसके बाद बेस को हम फोल्ड करेंगे। इसका जो सेंटर है वहाँ पर हम एक रिंग लगाएंगे। इसके, इस रिंग का जितना पार्ट बेस पे टच होगा उतना पार्ट पे इस तरह से हम ग्लू लगाएंगे और इसे यहाँ पर पेस्ट करेंगे। तो हमने सेंटर से शुरू किया, बाकी का जो हाफ पार्ट है वहाँ पर हमें 4 रिंग और लगानी है और इसी तरह से दूसरा हाफ पार्ट भी हमें करना है। हाफ यहाँ पर करके देख रहे हैं, 2 कलर के रोजेस हम यहाँ पर रखेंगे, एक रेड एक पिंक, एक रेड एक पिंक। सेंटर में जो है ये रेड रोज हमने रखा है, इसे हम यहाँ पर चिपका देंगे। उसके पास में जो पिंक है, इन फ्लावर्स की जो है डंडी पीछे की लंबी होती है तो इन्हें आप चिपकाने से पहले कट कर लीजिए। कुछ फ्लावर्स की मैंने ऑलरेडी कट करके रखी थी। इस तरह से कट करके फ्लैट करके फ्लावर को उसके बाद चिपकाइए। उसके बाद ये कुछ ग्रीन कलर की लीव्स है, इनकी डंडी कट करके और इन्हें जो है बैंगल के ऊपर की तरफ हमें लगाना है। दोनों बैंगल के बीच की जो जगह है वहां पर हमें लगाना है। बैंगल के बीच में हल्की हल्की जगह हमें रखनी है ताकि हम इसे फोल्ड कर पाए, एकदम आप इन्हें चिपका के ना लगाए। उसके बाद लटकन लगाने के लिए देखिए रेडी लटकन है, इसे हम थ्रेड के साथ इस तरह से अटैच करेंगे। 3-4 बार अच्छी तरह से बांध लेंगे और उसके बाद एक्स्ट्रा थ्रेड कट किया, 3 पर्ल्स हमें यहाँ पर डालने हैं और यहाँ दोनों बैंगल के बीच में लीफ है उसके नीचे हमें इन्हें लटकाना है। इस तरह से बेस के साथ हम थ्रेड को निकाल लेंगे। जैसा कि मैंने कहा बैंगल्स को आपको सटा के नहीं लगाना है ताकि आप इसे फोल्ड कर पाए तोरण को। बैंगल्स भी आपस में चिपकनी नहीं चाहिए, ओनली बेस पे हमें इन्हें चिपकाना है। उसके बाद ये वाइट और गोल्डन कलर के पोलन बंचेस है, एक एक पोलन हमें इनका इस तरह से निकालना है। आप चाहे तो पहले पोलन्स को आपस में चिपका सकते हैं, इस तरह से थोड़ा सा ग्लू लगाकर पहले इन्हें आपस में चिपका लीजिए और नहीं तो यहाँ बीच में ग्लू डालिए, दोनों को बराबर पकड़िए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। यहाँ पर भी देखिए बैंगल्स आपस में चिपकने नहीं चाहिए, ये फोल्ड होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखें क्योंकि जब आप इसे निकालेंगे या कुछ दिनों के लिए आपको फोल्ड करके रखना हो, शिप करना हो। उसके बाद देखिए 5 इंचेस का एक पेज है, हाफ इसे हमें कट करना है इस तरह से और यहाँ पर ग्लू लगाकर इसका हमें कोन बनाएंगे। इसी तरह से हमें 2 पेचेस लेने हैं, 4 कोन हमें बनाने हैं, हाफ हाफ करके दोनों किनारों के लिए।
थोड़ी सी जो लेस उखड़ जाए उसे चिपका लीजिए। इस तरह से फिनिशिंग से हम कोन बना लेंगे। उसके बाद एक रेडी लटकन है, ये हमें लेना है। यहाँ पर जो है इसके दो पार्ट हम इस तरह से इसे फैलाएंगे और उसके बाद इसे भी हमें थ्रेड के साथ अटैच करना है। जैसे हमने लटकन को, बड़ी लटकन को अटैच किया था उसी तरह से यहाँ पर फाइव पर्ल्स हम डालेंगे एट एम एम के और उसके बाद कोन से इसे हम निकालेंगे। यहाँ पर थर्टी फाइव पर्ल्स हमें डालने और इसे हम लगाएंगे किनारे पर। बीच के जो बैंगल्स है वहाँ पर हमारी लटकन है और किनारे पर देखिए थर्टी फाइव पर्ल्स की एक लटकन और जो दूसरा कोन हमने बनाया वही इसके पास में एक इंच की दूरी पर ट्वेंटी फाइव पर्ल्स डालकर हम लटकाएंगे। इस तरह से देखिए इसे अटैच किया, थोड़ा सा ग्लू डालकर सिक्योर कर लेंगे और जो दूसरा कोन हमने बनाया था उसे 25 पर्ल्स के साथ इसी तरह से हम अटैच करेंगे। रिकॉर्ड नहीं हो पाया लेकिन फर्स्ट जो रिकॉर्ड है उससे आपको समझ आ गया होगा कैसे अटैच करना। और देखिए इस तरह से हमने दोनों किनारे पर लटकन अटैच कर दिया। इसका diy kit आपको मिल जाएगा।
तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और जो वीडियो के शुरू में हमने बात की थी कि इससे कैसे आप अपना बिजनेस कर सकते हैं, कैसे आप इनकम जनरेट कर सकते हैं, तो ये जो पीस आपने बनाना सीखा है इसका diy kit आपको मिल जाएगा। DIY का फुल फॉर्म है डू इट योरसेल्फ. इसमें किट में आपको पूरा उतना मटेरियल आएगा जितना इस पीस को बनाने में लगा है। आपको स्क्रीन पर आपने मेरे नंबर देखे होंगे, वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। diy kit का आप रेट देख सकते हैं, उसकी फ़ोटोज़ आपको मिल जाएगी, जो प्रोडक्ट है उसकी फ़ोटोज़ मिल जाएगी। DIY kit का जो रेट है उसमें अपना मार्जिन ऐड करके आप अपने ग्रुप में और आपके जो कॉन्टेक्ट्स हैं उनमें फ़ोटो सर्कुलेट कर सकते हैं। आपको जब ऑर्डर आए तभी आप वो किट ऑर्डर कीजिए और अपने कस्टमर को बना के दीजिए। इतना सिंपल है, जीरो इन्वेस्टमेंट से भी आप ये बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। ज़्यादा डिटेल्स के लिए WhatsApp कीजिए। Thanks for watching, bye bye.